जैन साथियों नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोग का मेरे चनल, सुरो ट्रिपल से तियारी में और आज के इस वीडियो में इमेल से समंदित important questions लाए हैं जो आपके ट्रिपल सीव जाम और अधर एक्जाम के लिए भी important होते हैं पहला कुछन है इमेल पते के उपयोग करता नाम और इमेल सरवर भागों को परतित द्वरा अलग किया आता है यहां पर जो उपयोग करता लिखा है जैसे कि कोई इमेल आइडी आपके होती है जैसे लिखा है abc123.gmail.com यहां पर आइड के पहले का जो भी portion होता है उसको हम username बोलते हैं हिंदी में उसको उपयोग करता नाम बोलते हैं और जो gmail.com होता है वो domain name होता है और जो बीच वोला symbol होता है इसको हम आइड बोलते हैं नेक्ट कुसर है इमेल पते का दूसरा भाग तो अभी हमने बताया जिसे abc at gmail.com होता है दूसरा भाग होता है at gmail.com तो वो क्या पहिशान बताता है तो बैंक का नाम या email server का नाम या वेक्तिगल मेल उसका correct answer होगा email server करना आट के बाद gmail.com yahoo.com जो भी लिखा होता है वो email domain name या server नाम कहा जाता है अगला कुसर है यदि आप याद रखना चाहते हैं कि या महत्पूर्ड है तो आप किसी email को कर सकते हैं आसान पहुच के लिए एक विश्यस folder में रखा जाता है यानि या चाहते है को email आपके लिए important email है तो आप क्या कर सकते हैं जैसा हम एक्जांपल में बताते रहें मुबाइल में या laptop में आप जब email पोर्दर ओपन करेंगे तो यहाँ पर एक आपसल मिलता है आपके लिए प्राप करता को email copy कौन भेजता है नए प्राप करता है नहीं जेसी को mail भेजते हैं तो किसी दूसरे को अगर आपको email भेजना चाहते हैं तो उसके लिए आपका answer होगा आगे यानि फारण अगला कुस्तर है email पते का पहला बाग क्या कहलाता है तो अभी हमने बता है इसे abc.gmail.com होता है तो आगे का प्रोर्शन होता हुआ है जिसे यहाँ पर लिका सूरज 123.gmail.com आयट के पहले का जितना भी भाग है उसको हम username बोलते हैं या वित्यत उप्यो करता का नाम होते हैं अगला यहाँ पर है gmail.com yahoo.com yahoo.co.n ymail.com rediff.com यह लोग पर यह क्या है तो यह आपके email सरवर होते है gmail.com आप सब लोग यूजी करते हैं gmail तिक इसके दोरा yahoo.com rediff mail यह सारे चीज़े भी आपकी email से समन्दिद होती है अगला कुस्षन है smtp का पर देखते हैं किसी को तो आपर sntp protocol वर कर रहा होता है तो यहां पर इसका full farm पोच रहा है तो इसका full farm आपका होगा simple mail mail होगा simple mail transfer protocol mail लिखा है यहाँ mail होगा simple mail transfer protocol यह smtp का full farm होता है अगला कुस्षन है gmail में मुख folder क्या है यहीं आप किसी को mail भेजते हैं आपके पास mail आता है तो वो कहां जाके save होता है जिसका correct answer inbox जितने भी mail आपके आते हैं वो inbox में save होते हैं इसलिए इसको मुख की folder बोलते हैं अगला कुस्षन है जिन लोगों को हम email भेजते हैं उन्हें क्या कहते हैं हम आप अगर किसी को mail भेज रहे हैं तो उसे हम टाप करता कहते हैं रेसी points बोलते हैं MS Office में email प्रबंधन के लिए software कौन सा है तो MS Office में email का एक option होता है MS Outlook एन Microsoft Outlook जिसका correct answer होगा एक ऐसी तक्नीक है जो आपको पारंपरिक डाग सेवाओं की देरी के बिना इंटरनेट पर संदेज भेजने और फ्राप्ट करने की अनुमत देता है तो यहाँ पर correct answer है email यानि email के द्वारा आप तुरंत ही किसी को online message भेज सकते हैं email संचार के परतेग उप्योग करता के पास होना चाहिए email से अगर आप किसी को संचार यानि कि पात्षित करना चाहते हैं कोई message भेजना चाहते हैं तो क्या होना चाहिए यहाँ पर correct answer है एक business पहचान पत्र यानि एक पहचान करता का मतलब होता है email आईटी और जिसको भेजना है उसकी email आईटी एक अदूतिये पहचान करता जिसे email आईटी कहा जाता है इसकी email आईटी आपके पर सुना ठीक तब आप इतना आप असले से कसी को भेश सकते हैं email संचार में CC का आर्थ क्या होता है तो एक CC होता है यह होता है बीची सिशावीयर होता है आपका कॉर्बन कॉपी और बीची सी होती है ब्लाइंड कॉर्बन कॉपी तो यहां पर correct answer हो होगा carbon copy CC का आर्ष होता है carbon copy और BCC का फुर्पाम होता है blind carbon copy किसी वेक्ट की email ID में कितने भाग होते हैं यह इसी वेक्ट की email ID में कितने भाग होते हैं उसका correct answer है तू यानि यूजन नेम और दोमेन में इमेल से जोड़ी file को कहा जाता है अगर email किसी को भीज रहे हैं तो किसी को जो file जो attach करते हैं क्या बोलते हैं लगाओ यानि attachment बोलते हैं आप हिंदी में लिखा हुआ है लेकिन यूजन सब्सक्राइब करता कि email ID की जाती है CC यानि आप अगर चार्ट दो लोग को email भीज रहे हैं जिसे हम एक जाम पर को से बताते रहे हैं आप अगर किसी को email भीजना चाहते हैं तो आप पर क्लिक करेंगे फिर इसके बाद टू जिसको बेजना उसकी email आटी यहां पर टाइप कर देंगे फिर इसके आगए यहां पर जब हम क्लिक करेंगे तो यहां पर एक option मिलता है CC यहां पर CC में क्या होता है हम किसी दूसरे email आटी डाल सकते हैं इस तरह से तो यहां पर करेंगे अंसरों को CC यहां दो लोग बेजना चाहते हो तो आप CC में किसी की दूसरे के मिलाटी डाल सकते हैं आवांचित email को filter करके अलग किया रह सकता है इस पैम आवांचित में लग होता है जो आप इमेल को सही तरीके से कैसे प्रारूपित करते हैं इंग्लिस में एक उसन है है और यहां पर लिखा हुआ है तो सब्जेक्ट यानि सबसे पहले सब्जेक्ट डालेंगे किसी को मेल भी जैना इंप्रेंट जो लिखना हो बॉडि भाग होता है जिस पे आप सबसी लिखते हैं प्लोजिंग और सिगनेचर इसको अगर हम एज्जांपल फुरू दिखा है है आपको तो इमेल में आप सबी लोग यहां पर देख पा रहे होंगे सब्जेक्क किसी को इमेल आरी जिसको भी लिखना है यह बोड़ी बाट होता है अप लिख सकते हैं फिर इसके बाद नीचे आप अप अप्लोज होता है और यहां से अप शेंड कर सकते हैं कि यहां पर करेंट आंसर होगा कि वहां कि वहां डज बीसी सी स्टेंड फार रहें चेंडिंग एन इमेल जब इमेल भेशते हैं तो ब्लाइंड कॉर्बन कॉंपी यहां पर लिटर रिट्टिंग यहां पर हिंदी में इसको देखते हैं तो बता रहें आधी भरी हुई फाइल यहनी इमेल पूर्ट्या भेजते नहीं हैं उसको हम सेब कर लेते हैं कहां पे सेब होता है तो उसका करेंट आनसर है मसोदा यानि की ड्राफ्ट यानि जाम में प्रोज कर दिया तो आपके ट्राफ में सेव हो जाएगी कि देराइट फॉर सिंद्रीज इन इमेल कि चार प्रद्र से इमेल में अगला है इमेल घोटालों के खिला सबसे अच्छा बचाओ क्या है यानि इमेल आपकी हैक ना हो पाए और इसे कैसे बचा जा सुके उस्ता करेक्ट आंसर होगा भी इसकेब्ड रेन यूँ आर्ट वार्ड यानि जब आपसे विक्तिकत जानकारी मांगे जाए तो संसे मेरे यानि जब कोई आपसे आनलाइन कोई काम कर रहा है अगर परसनल लिटल मांग रहा है तो वहाँ पर आप साउधान उन जाए या बताने के लिए किस सब्द कप् इंटरनेट यूग की शुरुआत में इलेक्रानिक मेल द्वारा भेजे के संदेश छोटे और सामिक थे यहां पर केवल पार्ट यानि केवल टेक्स्ट पहले जब इमेल भेजना शुरू हुआ था तो केवल टेक्स्ट ही यूज किया जा सकता था किसी को फोटो या वीडिय यूजर दोर जितने भी मेल भीजे जाते हैं तो कहां से वोते हैं तो आपके शेंट बॉक्स में सेव होते हैं और यहां पर जो अगला कुशन है इस दच एक्सटेंज आप कंप्यूटर स्टोर मैसेज बाइट टेली काम्मुनिकेशन द्वारा लोगों से जो आमलाइन बातचीत करते हैं वह कहां पर सेव होते हैं तो आपके इमेल में सेव होते हैं इमेल के बारे में हम और बता देते हैं SMTP, POP3, MIME यह आपके इमेल के इंपॉर्टेंट प्रोटोकॉल है एक्जाम में इसके फुलफार्म पूच जाते हैं SMTP का फुलफार्म, Simple Mail Transfer Protocol, POP3 का फुलफार्म होता है Post Office Protocol, Multipurpose Internet Mail Extension, MIME का फुलफार्म होता है और IMAP यह आपके इंटर्नेट के पूटोकॉल, इनके दौराए इमेल आप सेंड कर सकते हैं और रिसीब कर सकते हैं और वीडियो फाइल आडियो फाइल बेस सकते हैं मिलते हैं लिए वीडियो में कुछ और अच्छे सेंपॉर्टन टॉपिक के साथ, नमस्कार जाएं